हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Balapir Electronics चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों हम एक एलजी फेल्ट्रॉन इक्कीस इंची का सीआरटी टीवी रिपेयर किए हैं और इस टीवी का हम आपको पहले रिपेयरिंग वीडियो आपको पहले दे चुके हैं। हम इस वीडियो में आपको बताएंगे वर्टिकल सेक्शन का जो आईसी लगा हुआ है इसमें टीडीए अड़तालीस पैंसठ ए, इसका सारा वोल्टेज के विषय में डिटेल रूप से दोस्तों हम आपको जानकारी देंगे। ठीक है कि वर्टिकल सेक्शन का जो आईसी है टीडीए अड़तालीस पैंसठ, उसके एक नंबर पिन पे कितना वोल्टेज होता है और दो नंबर पे कितना वोल्टेज आएगा, पाँच नंबर पे कितना होगा और दोस्तों सात नंबर पे कितना होगा, इसी के विषय में डिटेल जानकारी देंगे। और इसका जो सप्लाई वोल्टेज है वह कहाँ से आता है वर्टिकल सेक्शन को चालू करने के लिए, तो सभी दोस्तों हम आपको डिटेल से बताएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों टीवी और डीटीएच हम स्टार्ट करके दिखा देते हैं। यह टीवी दोस्तों पूरी तरह ओके है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम इसका वोल्टेज और फॉल्ट के विषय में बात करेंगे, ठीक है। तो टीवी में हम सप्लाई दे दिए हैं दोस्तों, टीवी स्टार्ट हो जाने देते हैं। टीवी पे पिक्चर आ जाएगा तो दोस्तों हम आपको पिक्चर दिखा देंगे, ठीक है। दोस्तों हमारा टीवी स्टार्ट हो गया है। टीवी के स्क्रीन पर लाइट और पिक्चर सब आ गए हैं और साउंड भी दोस्तों आ रहा है। चलिए आपको स्क्रीन दिखाते हैं। देखिए दोस्तों स्क्रीन, यह फुल स्क्रीन दोस्तों पिक्चर आ रहा है, ठीक है। देख रहे हैं यह टीवी दोस्तों पूरी तरह ओके है, इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब पहले टीवी को बंद करते हैं और इसका ये भी पिन निकाल देते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप वर्टिकल सेक्शन को पहले पहचानना सीखिए। तो दोस्तों वर्टिकल सेक्शन में एक हीटसिंक लगा हुआ रहता है। देखिए यह हीटसिंक लगा हुआ है और फिल्टर कैपेसिटर है दो ठो, और यहाँ पर दोस्तों इस किस्म का आईसी लगा हुआ रहता है। इस आईसी का नंबर है दोस्तों टीडीए अड़तालीस पैंसठ, यही दोस्तों आईसी लगा हुआ है। ये दोस्तों हमारा साउंड सेक्शन है इसका, ठीक, इसमें भी दोस्तों हीट सिंक होता है। ये हमारा पावर सप्लाई है, ठीक है। यहाँ भी दोस्तों हीट सिंक है। और यह दोस्तों हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर है लगा हुआ है, तो इसमें दोस्तों तीन पिन का ट्रांजिस्टर लगता है। और आईसी दोस्तों सात पिन का होता है, Vertical IC सात पिन का, और इससे दोस्तों कनेक्ट होकर युक कॉइल में कनेक्शन जाता है, ठीक है। वर्टिकल सेक्शन का काम है दोस्तों पिक्चर को ऊपर से नीचे की ओर फैलाना। अगर वर्टिकल सेक्शन में पिक्चर ऊपर से नीचे नहीं फैलेगा, वर्टिकल सेक्शन अगर आपका काम नहीं करेगा तो दोस्तों टीवी की स्क्रीन पर मरकरी की तरह पतला एक लाइन आएगा।
या दोस्तों वर्टिकल सेक्शन में प्रॉब्लम आता है तो हाइट छोटा हो जाता है, या दोस्तों ऊपर और नीचे से पिक्चर आएगा, कभी दोस्तों बीच से ऊपर चला जाएगा पिक्चर और कभी दोस्तों बीच से नीचे चला जाएगा पिक्चर, ऐसे दोस्तों आता है। और कभी दोस्तों लाइनिंग लाइनिंग आता है, रिट्रेस लाइन भी आ जाता है वर्टिकल सेक्शन खराब होने से। तो ये जो आईसी है दोस्तों, इसका चार पिन आगे होता है देखिए और तीन पिन पीछे, ये वाला। तो ऐसे दोस्तों हम लोग रखते हैं और आईसी का पिन गिनते हैं। ये वाला एक नंबर पिन है हमारा और पीछे वाला दोस्तों ये दो नंबर हो गया। फिर दोस्तों आगे वाला यह तीन नंबर है और पीछे वाला दोस्तों चार नंबर है। आगे वाला फिर दोस्तों यह पाँच नंबर है, पीछे वाला दोस्तों ये छः नंबर पिन हो गया और फिर दोस्तों ये वाला सात नंबर पिन है आगे वाला। यही दोस्तों आईसी पहचानने का तरीका है। तो किस पिन पे कितना वोल्टेज रहता है वह दोस्तों देखिए। तो हम आईसी का देखिए डायग्राम बनाए हैं। ये एक नंबर, यह दो नंबर, यह तीन नंबर, यह चार नंबर, यह पाँच नंबर और यह छः नंबर, यह सात नंबर। तो एक नंबर पिन पे दोस्तों प्लस चौदह वोल्ट की सप्लाई रहता है, प्लस चौदह वोल्ट। कहीं पर दोस्तों यह चौदह वोल्ट के जगह आपको तेरह दशमलव पचास वोल्ट से दोस्तों चौदह वोल्ट की सप्लाई आपको मिलेगा। दो नंबर पे दोस्तों माइनस ग्यारह वोल्ट सप्लाई रहता है। यह सप्लाई दोस्तों साढ़े दस वोल्ट भी हो सकता है, सर्किट सर्किट के ऊपर डिपेंड करता है, आधा वोल्ट इधर उधर दोस्तों मान सकते हैं, ठीक है। और यह दोस्तों तीन नंबर है, तो तीन नंबर पिन पे दोस्तों प्लस तेरह दशमलव पैंसठ वोल्ट की सप्लाई रहता है, क्योंकि दोस्तों एक नंबर पिन पर जो सप्लाई आता है, बहुत गाड़ी आते जाता रहता है दोस्तों, इस तरह डिस्टर्बेंस होता है, थोड़ा सा वीडियो रोकते हैं। ये जो चौदह नंबर पिन पे जो सप्लाई आता है, यहाँ से दोस्तों एक डायोड लगा हुआ रहता है और यह डायोड के जरिए दोस्तों तीन नंबर से कनेक्टेड होता है, तो यहाँ पर तकरीबन आधा वोल्ट सप्लाई दोस्तों डाउन करता है, ठीक है। तीन नंबर पिन पे। चार नंबर पिन दोस्तों नेगेटिव सप्लाई होता है, तो यहाँ पर दोस्तों माइनस में चौदह वोल्ट आपका सप्लाई दिखाएगा, ठीक है। पांच नंबर पिन दोस्तों यह सप्लाई दोस्तों यूक कॉइल से कनेक्टेड होता है। पांच नंबर पिन का जो सप्लाई होता है दोस्तों, यह यूक कॉइल जो लगा हुआ रहता है टीवी में पिक्चर ट्यूब पर, उससे दोस्तों कनेक्ट रहता है यूक से दोस्तों। तो इस पर दोस्तों जीरो दशमलव बीस वोल्ट की सप्लाई रहता है, जीरो दशमलव बीस वोल्ट, दशमलव बीस वोल्ट दोस्तों, ठीक है। और छह नंबर पिन पर दोस्तों जीरो दशमलव सत्तर वोल्ट और सात नंबर पिन पर भी दोस्तों जीरो दशमलव सत्तर वोल्ट। इसमें दोस्तों सत्तर का जगह तिहत्तर, पचहत्तर तकले दोस्तों, दशमलव पचहत्तर वोल्ट तकले दोस्तों, पवन वोल्ट तकले दोस्तों सप्लाई आपको मिल सकता है सत्तर से। तो दोनों छः और सात नंबर पिन पे दोनों पर दोस्तों सेम आपको सप्लाई मिलेगा।
ठीक है, ये तो दोस्तों सप्लाई पिन हो गया। अब दोस्तों आपको सर्किट में हम चेक करके दिखाते हैं। ठीक है, उससे पहले दोस्तों जो इसका जो सप्लाई आता है वर्टिकल सेक्शन को चालू करने के लिए, वह सप्लाई दोस्तों आता है हॉरिजॉन्टल सेक्शन से ईएसटी ट्रांसफार्मर से। ये ईएसटी ट्रांसफार्मर है दोस्तों, इससे 14 वोल्ट माइनस और 14 वोल्ट प्लस सप्लाई दोस्तों आउट होता है। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों देखिए एक डायोड लगे हुए हैं। यह डायोड का नंबर होता है दोस्तों आर टी वी जीरो बाईस और किसी में दोस्तों आर टी वी जीरो सिक्स। यही दोस्तों दो को डायोड लगता है। अगर यह डायोड खराब हो जाए तो दोस्तों इसके जगह पर आप बी ए एक सौ संतावन या बी ए एक सौ उनसठ डायोड दोस्तों आप लगा सकते हैं, यह लग जाता है। ठीक है, और किसी किसी में दोस्तों देखा गया है कि I N तिरपन निन्यानवे भी दोस्तों डायोड लगता है। ठीक है, आप समझ गए हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए जो हॉरिजॉन्टल सेक्शन से जो सप्लाई आउट होता है 14 वोल्ट प्लस और 14 वोल्ट माइनस, इसमें दोस्तों रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है। यह बहुत लो पावर का रेजिस्टेंस रहता है, यानी दोस्तों दशमलव सैतालीस ओम्स। और दोस्तों यह एक वाट से दो वाट तक ले आप रेजिस्टेंस इसमें लगा सकते हैं, दशमलव सैतालीस ओम्स मतलब दोस्तों हाफ ओम्स से भी कम का रेजिस्टेंस लगता है। अगर रेजिस्टेंस है तो आप लगा सकते हैं, अगर नहीं है तो इसके जगह पर दोस्तों कभी कदाल जम्फर भी करना पड़ता है। जम्फर कर देने पर भी दोस्तों यह काम कर जाता है। ठीक है, यह रेजिस्टेंस दोस्तों एक प्रकार का फ्यूज का भी काम करता है और जम्फर का भी काम करता है। ठीक है, आगे इसमें शॉर्ट सर्किट होगा तो दोस्तों यह रेजिस्टेंस खराब हो जाता है। रेजिस्टेंस लगा दीजिएगा, जम्फर के जगह रेजिस्टेंस आप यूज कीजिएगा तो दोस्तों ज़्यादा आपको अच्छा रहेगा। ठीक है, और दोस्तों देखिए इस वर्टिकल सेक्शन को चालू करने के लिए सिस्टम आईसी से वर्टिकल फ्रीक्वेंसी आउट होता है। करीब दोस्तों यह एक दशमलव अस्सी वोल्ट से दो वोल्ट तक ले दोस्तों सप्लाई आउट होता है। दो सप्लाई निकलता है दोस्तों, दो किस्म का सप्लाई आउट होता है और दोनों दोस्तों सेम सप्लाई आउट होता है। ठीक है, मतलब जो सप्लाई एक अगर एक पिन पे एक दशमलव अस्सी वोल्ट मिल रहा है तो दूसरा पिन पे भी दोस्तों एक दशमलव अस्सी वोल्ट आपको मिलेगा। एक आध एक दो वोल्ट के अंतर दोस्तों चलता है। अगर मान लीजिएगा किसी पिन पे एक दशमलव अस्सी वोल्ट आपको मिल रहा है तो किसी पिन पर दोस्तों एक दशमलव बेरासी वोल्ट भी आपको सप्लाई मिलता होगा। इससे किसी प्रकार का कोई आपको दिक्कत नहीं होगा है। अगर यह सप्लाई आउट नहीं करेगा, अगर यह दोनों सप्लाई आउट नहीं होगा तो दोस्तों आपके टीवी की स्क्रीन पर मरकरी की तरह पतला एक लाइन आएगा।
बाएं से दाएं, जिसको दोस्तों हम लोग Horizontal line कहते हैं, ठीक है। और दोस्तों यदि आपको एक सप्लाई आ रहा है और एक सप्लाई नहीं आ रहा है तो उस स्थिति में दोस्तों आपको या तो पिक्चर हो जाएगा बीच से आधा नीचे हो जाएगा या बीच से आधा ऊपर में है दोस्तों पिक्चर दिखाएगा, ठीक है। तो आप फॉल्ट के विषय में समझ गए हैं। और दोस्तों यह जब आईसी काम नहीं करेगा, आईसी शॉर्ट कर जाता है दोस्तों, तो मरकरी की तरह पतला एक लाइन आता है, Horizontal line, बाएं से दाएं, ठीक है। यह फिल्टर कैपेसिटर दोस्तों आपको चेक करना होगा, वोल्टेज लो होगा तो दोस्तों पिक्चर हाइट में दोस्तों पिक्चर के हाइट दोस्तों छोटा हो जाएगा। तो ये सब दोस्तों आपको बारीकी से ध्यानपूर्वक चेक करना होता है, ठीक है। टीवी स्टार्ट करके दिखा दिए हैं आपको, आपको हम अब वोल्टेज नाप के दिखाते हैं इस टीवी का। तो वर्टिकल सेक्शन की दोस्तों हमको वोल्टेज नापना है, किस पिन पे कितना वोल्टेज आता है। तो देखिए दोस्तों ये हो गया। अब इसका पिन पहचानते हैं दोस्तों। देखिए यह चार पिन ऊपर है और तीन पिन नीचे, तो ये वाला एक नंबर है और ये वाला दोस्तों दो नंबर है, फिर ये दोस्तों तीन नंबर है, ये दोस्तों चार नंबर है, ये दोस्तों पाँच नंबर है और ये दोस्तों छः नंबर है और यह दोस्तों सात नंबर है, ठीक है। आप पिन के विषय में दोस्तों समझ गए हैं, पिन चेक कर दा, चेक करा दिए हैं। अब चलिए दोस्तों टीवी हम स्टार्ट कर देते हैं। तो टीवी दोस्तों हम स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है। अब सप्लाई वोल्टेज देखते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर हमको चौदह वोल्ट सप्लाई आ रहा है पॉजिटिव। तो देखिए दोस्तों यह पॉजिटिव सप्लाई दोस्तों तेरह दशमलव निन्यानवे वोल्ट, यह चौदह वोल्ट आ रहा है। और यहाँ पर दोस्तों यह माइनस सप्लाई है, यह माइनस सप्लाई है दोस्तों। देखिए चौदह वोल्ट यह माइनस में आ गया और यह दोस्तों प्लस में सप्लाई है, ठीक है। तो माइनस तो प्लस सप्लाई दोस्तों एक नंबर पिन पे आएगा, देखिए तेरह दशमलव चौरानवे पंचानवे वोल्ट, ठीक है। और यह दो नंबर पिन है, तो दो नंबर पिन पे दोस्तों देखिए अभी कितना सप्लाई हमको दिखा रहा है, ग्यारह दशमलव ग्यारह वोल्ट माइनस में दोस्तों दिखा रहा है। हम उसमें दोस्तों सर्किट में आपको ग्यारह वोल्ट बताए थे दोस्तों। यह सप्लाई दोस्तों सही है, ठीक है। और दो तीन नंबर पिन दोस्तों हमारा यहाँ पर देखिए एक डायोड लगाए हुए है, यहाँ पर दोस्तों सप्लाई आ रहा है। तो तीन नंबर पिन पर दोस्तों तेरह दशमलव नब्बे वोल्ट की सप्लाई है। चार नंबर पिन दोस्तों हमारा ग्राउंड होगा तो इस पर दोस्तों नेगेटिव सप्लाई आएगा। तो देखिए दोस्तों चार नंबर पिन ये बीच वाला दोस्तों चार नंबर है और ये प्रिंट इसका ज्वाइंट है, इसलिए दोस्तों हम अलग चेक कर रहे हैं। आईसी के अलग ही चेक करें प्रिंट पकड़ के। अगर आईसी के पास आप डायरेक्ट मीटर का प्रोड लेके चेक कीजिएगा तो दोस्तों कभी के दाले हाथ हिल जाता है तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा और शॉर्ट होगा तो दोस्तों आईसी आपका खराब हो जाता है, ठीक है। इसलिए दोस्तों अलग ही चेक करना है। चार नंबर पिन पर दोस्तों देखा जाए पांच नंबर पिन यह है, तो ये प्रिंट द्वारा ऐसे दोस्तों घूम रहा है यह, और यह सप्लाई दोस्तों देखिए एक यहाँ पर फिल्टर कैपेसिटर लगा हुआ है।
तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमको दशमलव बीस इक्कीस बाईस वोल्ट सप्लाई दिखा रहा है और ये प्रिंट दोस्तों इसी से ऐसे गया है घूमते हुए और यहाँ से दोस्तों ऐसे होते हुए और यहाँ पर दोस्तों देखिए युक कॉइल का कनेक्शन है, युक कॉइल से कनेक्ट हो गया है। ठीक है, पाँच नंबर पिन पर दोस्तों दिखा दिए हैं सप्लाई, देखिए बाईस वोल्ट दिखा रहा है। हम सर्किट में दोस्तों बीस वोल्ट बताए थे और यहाँ पर दोस्तों सिक्स नंबर पर दोस्तों देखिए सिक्स नंबर पर दशमलव तिहत्तर वोल्ट सप्लाई दिखा रहा है। तो सात नंबर पिन पर भी दोस्तों सेम सप्लाई होगा, सात नंबर पिन पर भी दोस्तों सेम सप्लाई है दशमलव तिहत्तर वोल्ट। यही दोस्तों सप्लाई है। ठीक है, सप्लाई समझ गए हैं। अब दोस्तों इसमें कुछ रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, जो जो हम फॉल्ट बताए हैं यह दोस्तों फॉल्ट आपको टीवी स्टार्ट कीजिएगा तो स्क्रीन देखने से पता चल जाता है कि कहाँ से प्रॉब्लम आया है। ठीक है, तो वर्टिकल सेक्शन का काम है दोस्तों पिक्चर को ऊपर से नीचे की ओर फैलाना। आईसी चेक करने का एक तरीका है दोस्तों कि जब आपके टीवी की स्क्रीन पर एक लाइन आ रहा हो, Horizontal line मरकरी की तरह एकदम सीधा, एकदम सीधा लाइन आना चाहिए। यह वर्टिकल आउटपुट सेक्शन है, तो इसको दोस्तों चेक करना है। हम कई एक वीडियो में बताए हैं कि हाथ को थोड़ा सा दोस्तों भींगा लीजिए, ठीक है, और आप लकड़ी के टेबल पर या लकड़ी के कुर्सी पर बैठकर और पैर जमीन से ऊपर कर लें और थोड़ा सा हाथ भिंगा कर इस पर दोस्तों ऐसे ऐसे घसीएगा। अगर आईसी सही रहेगा तो दोस्तों पिक्चर जो है जंप करता है, अगर आईसी सही नहीं रहेगा तो पिक्चर जंप नहीं करता है। तो उस स्थिति अगर पिक्चर जंप, जंप ना करे और मरकरी की तरह आपके पास लाइन आ रहा है Horizontal line, तो दोस्तों आप आईसी को चेंज कर दे, चेंज कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम दोस्तों सही हो जाएगा। अगर दोस्तों टीवी जंप, टीवी का स्क्रीन जंप कर रहा है ऐसे ऐसे हाथ घिसने पर, तो दोस्तों आपको वर्टिकल ऑसिलेटर सेक्शन को चेक करना है, यहाँ से जो सप्लाई निकलता है, ठीक है, आईसी से यह सप्लाई दोस्तों चेक करके दिखाते हैं आपको। ठीक है, यह सप्लाई दोस्तों देखिए ये पिन यहाँ से देखिए ये प्रिंट द्वारा ऐसे होते हुए और ये दोस्तों सात नंबर पिन से कनेक्ट हो गया है और एक दोस्तों देखिए ये सप्लाई इधर से आ रहा है और इधर से होते हुए दोस्तों छह नंबर से कनेक्टेड है। तो ये हमारा दोस्तों यहाँ पर सप्लाई है, तो इस पर दोस्तों चेक करा देते हैं। तो देखिए एक दशमलव कितना है, एक दशमलव सत्तर बहत्तर वोल्ट सप्लाई दोस्तों दिखा रहा है, देखिए। और दूसरा पिन पर दोस्तों इस पर भी दोस्तों सेम सप्लाई होगा, देखिए एक दशमलव बेरासी वोल्ट। अभी दोस्तों दिखाते हैं आपको, देखिए यहाँ पर दोस्तों देखिए एक दशमलव एक बहत्तर वोल्ट और यहाँ पर दोस्तों देखिए एक दशमलव बेरासी वोल्ट। वोल्टेज दोस्तों सही है, ये देखिए दोस्तों एक दशमलव बेरासी तिरासी वोल्ट और दूसरा पर दोस्तों देखिए एक दशमलव इकहत्तर वोल्ट। यहाँ पर दोस्तों जैक लगा हुआ है और जैक के जरिए दोस्तों ये सप्लाई यहाँ पर पहुंच रहा है। तो देखिए यहाँ पर कितना आ रहा है, एक दशमलव बहत्तर और इस पर दोस्तों एक दशमलव तिरासी वोल्ट, चौरासी वोल्ट। दोनों पिन पर दोस्तों सप्लाई आ रहा है। थोड़ा सा आठ दस वोल्ट के दोस्तों अंतर है दशमलव में। और यहाँ पर दोस्तों रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो रेजिस्टेंस के बाद दोस्तों सप्लाई कितना होता है, तिहत्तर वोल्ट। यहाँ भी दोस्तों तिहत्तर वोल्ट। कभी के दाल दोस्तों वोल्टेज एक सप्लाई आएगा तो दोस्तों दूसरा सप्लाई आउटपुट में दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज कभी के दाल दोस्तों सेम दिखाता है। इसलिए दोस्तों इस रेजिस्टेंस को निकाल कर चेक करना होता है कि रेजिस्टेंस खराब नहीं है। रेजिस्टेंस का वैल्यू बढ़ जाने के कारण भी दोस्तों सप्लाई लो हो जाता है, जिसके कारण दोस्तों टीवी की स्क्रीन पर पिक्चर जो है दोस्तों ऊपर से बीच से ऊपर ऊपर चला जाएगा या दोस्तों बीच से नीचे चला जाता है। ठीक है, यह सब दोस्तों ध्यानपूर्वक चेक करना होता है। ठीक है, तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो बाएं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।